हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टो इंटेनेटपढ़ाई डॉट कॉम आप सब्सक्राइब बहुत स्वागत है मैं यहां पर आपको सिक्स्टू ट्वैल्स का स्लेबस करवाऊंगी और जैसे कि आप सभी को पता है वह स्लेबस मैं आपको कंप्लीट करवा रही हूं और यहां पर में आपको वह पूरा स्लेबस बिल्कुल सीक्वेंस वाइस कवर करवाऊंगी और अगर आपको पीछे कोई वीडियो चूट गया या फिर आपने पीछे के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप इंटरनेटपढ़ाई डॉट कॉम पे उन वीडियो को देख सकते हैं इसके अल आप यो एक चलता रहता है मतलम हैं इसे ऐन्वीरिमेंन्ट के अंधर है उनसे क्या प्रोसेश हो रही है और जहां से स्टार्टिंग और ऑँवाद पहां पूरी हो यह पी अर्च वाह पीजियो अन्गारी सिक्ते कि पढ़ए हो हां से अरह चार्व ईपड़ाय के ओने बचि वह तरहां है कि मुक्ते हाई कशके कंशेंब जरुआ असके कारण से करण होता है वह व्हों पूरी पानी का अर्थ है उसके उपर क्या परिस्तिति होती है तो के नबने करूपि चल रहा था मारा वोटर साइकिल, जल ये चक्र, तो देखे सबसे पहले होता है, जल होगा, गरम होगा, जलवाश पर बनी, फिर क्या बनेगा उससे, वो बारिश के रूप में, जलवाश के रूप में उपर जल आ गया, फिर बाद में बादलग के रूप में क्या आ गया, वापस से नीचे आ और वो बारिश चे फिर वो पानी को लेके गया, नदिया लेके गई, नदिया लेके जाके वो पानी समुदर के अंदर मिल गया, ये पूरी प्रोसेस होती है, सतैफर गिरा पानी बारिश से, फिर नदियो की दोरा कहा चला गया, समुदर में चला गया, ये जो पूरी प्रो से क्या बनी जलवाश को बनी जलवाश को से क्या बने बादल बने बादल से फिर क्या हो गई यह बारिश हो गई और बारिश से वापस पानी क्या आ गया भूमी पर आ गया अब यहां के आगे क्या कंडिशन होती है यहां से पाने तो यह जो साइकल चल रहे है न यहां आगर आपस सो डीफिनिस्न पूछी जाते हैं कि जल चकर किसको कहते हैं, तो आपको बताना है कि जल का जलवाश में बदलना, जलवश उसे बाद बारिश के रूप में वापस धर्ती पर आना. यह प्रोसेस क्या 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 लाती है यह प्रोसेस बोटर साइकल क्या लाती है यह प्रोसेस जल चकर क्या लाती है अब यह बात हो गई बादल है बारिश हो गई अब भूमे पर जो पानी आया है यह जो पानी आया है बहुत सारा है इसके अंदर यहां से कहा जाना है यह बूम मृपर तो गिरा है यहां से जाएगे भूमी सारा जल आया है यहां थे लेकर जाएंगी और फिर ने जाव हो चलिसे जाएंगी समंधर में जाकर में की समय हो गई 항 A कि फूरे जितना शौंण हो emoMI के उपर आया है जैसे वह आ वो पूरा तो ना तो इस प्रोसेस के अंदर गया ना उसका पूरे का अच्छी तरह से यूज हुआ तो क्या होता है कि इसमें से कुछ पानी होता है सारा जल भूमे पर गिरा इस पर नहीं किया जाता है सारा जो है वो नहीं लेके जाए तुरन समुन्दर में भी नहीं जाता है वो काने जाता है पूरा का पूरा वो काने जाता है समुन्दर में नहीं जाता है तो कहा जाता है ज्किए भूमे पे जल गिरा अब जो मिट्टी हो तो इसके अंदर क्या panelsежд कि पाउर होती है मतलत जल को अशोशित करने के शंपता होती है वो क्या करेगी जो जल भूमे पे गरा उसके अंदर क्या हो गया इसे से कुछ जल कहा चला गया, मिटी में चला गया कुछ जल किस में चला गया, मिटी में चला गया ठीक है, जब मिटी के अंदर चला गया जल, मिटी ने क्या क्या उसको मिटी ने उसका उसोशित कर लिया, उसको एब्जोब कर लिया के लिव्य द好吃 अदर मिठी चाल गयाए मिठी ने उसका ऊशुषित कर लिया जब मिठी के इनर चल गया घुता उन्द भूपी है तो लिए किसका पार्ट ऑगया वह चाल हो गया बूजल का हिस्सा मतलब भूमे के अंदर जो जल होता है वो उसका पाट बन गया धती के उपर आया पानी पूरा बैके नहीं गया है कुछ जमीन ने भी जो कया इसका अशोशित किया है और एक चीज अगर कॉमन सेंस के साब सबसे थोड़ा हटके अगर एक चीज मैं आपको ब बाइतानी बानी पॉच्छत किया जाता है उतना पानी बानी बाता जातां rementकी बात फिर्स में पोचे को सामन पेंद समुन्दर तक इन यह पानी में जाके पानडौार जयों मिलता है वोटर्य साइकल कप्लीट हो बूमी के अंदर चला गया किसका हिस्सा बन गया वह भूजल का हिस्सा बन गया इसके अलावा जैसे यह भूजल है भूमी के अंदर जल चला गया अब इसके जो उपरी सतय होती ही कभी-कभी क्या होता है सतय पर आ गया जैसे हम कुए वगेर होते हैं कुए हैं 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 ह म।झ ждet को उसके पशेज साल कर दिए तो थाकर आप कंडिशन गाल दो акण क्या है ॉश को यॉजब इसके कर निदर म२ें को निदर नेक्स न का लिखेएंगे कि जो घर नगे जो टे जार हो गया है उनसे क्या नि-धव पानी को बाहर निकालते हैं, ठीक है, और उसका हम क्या करते हैं, यूज करते हैं, जो एक्टिविटीज हम करते हैं, हमारे लिए पाने, जिस भी कंडिशन में, जिस भी हाल में मिलता है, वो उसी टाइप का, जहां पर कमी होते हैं, जैसा भी पानी मिलेगा, वो पानी यूज म वहां पर कुभ्या बन जाता है, क्योंकि मुफने पानी का पानी का क्या हो रहा है? पानी वां पे असटार हुआ है, और जो पानी स्टार हो गई, यह से तो हम जल कूबार निकालेंगे हैं, ठीक है? अब यह कंडिशन होती है, एक कि इसके अंदर पाने को क्या क्या हमने बाहर निकार लिया इतनी ये जो पॉसिस है कि मैंने आप को बता ये आपको अगया होगा अगर आपको अगया है तो आप वीडियोज को लाइक कर दीजे ताखि मुझे भी पता चले कि आपको अगया है कोई confusion है, कोई doubt है तो आप comment box में comment करके पूछ सकते हैं आपके हर question का reply देने के पूरी-पूरी कोशिश की जाएगी और इस quality education की initiative को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पचाने के लिए आप वीडियोज को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें तक आपको daily updates जो है वो मिलते रहें और अगर आपने अभी तेक अभी पीछे के वीडियोज जो है वो मिस हो गए आपके आप इंटरनेट पढ़ाई की playlist में जाके वीडियोज को देख सकते वहां पर आपको chapter to chapter topic to topic सारा syllabus है वो मिल जाएगी की काम सारी यह इसके यंदर कि अदर पानी गए इसके अलावा है जो पानिश्य है इसके अलावा जो पानी इसकी कंडिशन हम देख जब बह रहा है जल आया है तो कुछ ऐसे क्या होते हैं वहुत सारे पदार्थ जो होते हैं that package, सलसे नदर है है जाने data है जेसे वाटर है, उसके अंदर क्या, सब्सकिया इस वाटर होता है उसके नहीं, जल उनीवर्सल सील होता है जो चीज़ इसके अंदर गुल सकती है, उन सभी चीज़ों का अपने अंदर क्या रखता है, गोलने की छमता रखता है, इसलिए यह है, और सो से इंपोर्टन चीज़, आपके नीट वग्रिमी से सावसे क्योशन आता है, यूनिवर्सल सॉल्वेंट कौन सा है, जल से हमें कित जल आया है, जल क्या करता है, कि जो इसे मिनरल्स होते हैं, खनीश बाद देते हैं, तो जो खनीश इसके अंदर गुलते हैं, तो जो घुल सकते हैं, तो जो घुल सकते हैं, तो जब जाता है जल भैके, तो क्या करता है, अपने अंदर उन सभी खनीश को क्या करता है, गुल अब कुछ तो क्या होगे गुलगे, कुछ हो क्या होगे नहीं गुले, तो जो नहीं गुलते हैं, वो क्या करते हैं, वो पानी जो से बहा करके काने जा जाते हैं, समूंदर में चला जाते हैं, तो next experiment हम इसके अंदर क्या लिखेंगे, ये तो हो गया कि जलके युनिवर्सल सेल अधिकांस जो पदार्त होते हैं प्यरकाइश को क्या कर सकते है यह गोलने की छमता रखते हैं घोलने की क्या रखते है क्यों रखता है इसे पदला कुछ नहीं है लिक्विड मίο, इस करण से क्या होताई है अपने दर भल सकता है अब यह调क। के खंडिशन हो गोल सकते हैं दूसरा में भॉला दना मिंडरी नेक्स्ट कुछे ओता है मिंडर्स गोन कि ने जो क्यों चवते हैं इसे जा रहा है इस कि ने आए जा रहे हैं UP लेकि जा रहा है तो जो गुल सकेंगे वो तो गुल गए उनको तो जल क्या होगा जो कुछ गुल सकते हैं उनको तो क्या होगा लेके जाएगा और जो कुछ नहीं गुले हैं नदी के साथ के जाएगे नदी के अंदर पानी बहेगा तो इसके अंदर क्या होता है वो से जो वोशक चत होते हैं फिले हुआ है है and vegetable by है उननी गुलने वाले मिंडरल्स होते हैं वह तो किसके अंदर गुल जाते हैं वह अ मैं जल जाते हैं जर्ष्ट है कि अंदर क्या होते हैं हो जाते हैं खिक है जब प्ढिक अडें घुल तो कोई भात हructor यह उसकी तो नेक्स अगए कि वह वुट खत्म कानी अब ददी आता है जो नहीं घुले जो εκथ क«णेज इसके इंदर क्या होंगे का गुलते हैं इसके अंदर जो मिनरल्स नहीं गुलते हैं तो उसके अंदर क्या कंडिशन होते हैं जो नहीं गुलेंगे तो क्या होगा अब देखें जरूरी निया कि कोई खनीज क्या होते हैं वो पोशक तत्वों से युक्त होते हैं तो इसके अंदर क्या होगे पोशक तत्व हो गयए हैं यह क्या होते हैं पोशक हैं अब यह पानी आया है फिर लेकिया है वह होगया अब नदे क्या हो जाएगा इसको बहा के ले जाएगी, यह जिस पानी के अंदर प्रेजेंट है, खनीज पोशक उसके अंदर प्रेजेंट है, वो पानी जब बहेगा, तो कौन बहा के ले जाएगी नदियां लेके जाएगी ठीक है नदे लेके जाएगी अब नदियों के अंदर वो खनीज वो शक्तत तो जो है वो लगातर क्या जा रहे हैं बहते जा रहे हैं कहा जाएगे नदियां कहा जाती है वो समुंदर में जाती है ने ज sag किस में जाके मिल गई ? वू मिल गई तो उससे क्या लगातार जब वाना wraगातार बहा है नद्यों को भागाके लेकर जा रही है उसके अंदर क्छनी बहुशक्ततो है तो यह क्या करता है यह जो सारे जो पोशक तत्तो होते हैं, इनको कहां पर, जो समुंदर के अंदर मिल गई है, तो कहां जाएंगे, नदियों से और समुंदर के अंदर चले जाते हैं, अब जब समुंदर के अंदर गए, तो समुंदर के अंदर क्या होते हैं, उसके अंदर बहुत सारे जियू र रॉरी ने कंदिशन वे उना फिव जेव नहीं है, तो これ यह सकते हैं, आप चुन नहीं कोटे हैं, Gibson कोटे हैं, बी थे फिर की सब्सका हैं अंधर अंतर नहीं कोुए रहा कोटी है, उन नहीं जत्न को उसी को यूज लेते हैं उसह हो उसह इस तब ही वह उते हैं जिंदा रपाते हैं वह चोप requiring a और जल्य चक्र उताल कि अंदर अवस्थाइश और भी टो मैं आप से पुछा नियुटियो में नहिंड और जनन बताना बताना है उसकंधांपल इस्ट यहस्ट जो होता है उसके अंदर पॉडडैक्शन पोर इससे होता है छो तो काईक जरन के प्रोसेस होती है उसके अंदर मेली ऐसा तुसके अदर कुलन वर्डिंग प्रोसेस चलेगी लेकिन मुख्य रूप से देखे तो किसका टाइप है वो काईक जरन का टाइप है तो यह आप धान रखना यह तो हो गया उस कोशन करेपले अब बात आती आज का जो कुशन है वो कौन सा होगा तो आज का जो कुशन है वो यह है कि जैसे जीव क्या करते हैं भोजन ग्रहन करते हैं किसके लिए अपने आपको सरवाईव करने के लिए आपको यह बताना है कि जैसे पेड़ पोद्य उन्होंने भोजन बनाया है तो उनके लिए उनक अगर आपको मेरा पड़ाया समझ में आया आपको वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करके बताए कि आपको समझ में आ गया है और अगर कोई इसलिए ना तो आपको कोई टॉप्टिक सर्च करने के जरूरत है ना आपको के दूशा टूशन क्लासे जानके जरूरत है ना पैसे वेस्ट करने की जरूरत है और इसके लिए आपको हम complete matter दे रहे हैं लेकिन आपको वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना होगा शेर करना होगा क्योंकि जितना ज्यादा आप वीडियो को लाइक करोगे शेर करोगे हमरे एक्सपर्ट की टीम उतनी ही जल्दी आपके सभी क्लासेज के अधर सभी सब्जेक्ट उनके complete courses आपको प्रोइड करवाएगी और भी sequence wise और आपको पूरा matter जल्दी